क्या दोस्तों आपके मोबाइल में internet data बहुत jaldi khatm ho jati hai? तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको डेली डाटा लिमिट वन जीबी, डेढ़ जीबी या फिर दो जीबी मिलती होगी और कई बार दोस्तों ऐसा होता होगा कि आप यूज भी नहीं करते हो, उसके बाद भी दोस्तों आपकी internet data खत्म हो जाती है। तो आज के इस video में मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जिनको यूज करने के बाद आप वन जीबी या फिर डेढ़ जीबी डाटा को पूरे दिन में खत्म नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले सेटिंग की। इसके लिए दोस्तों आप अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करोगे। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है अपडेट। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अपडेट टाइप कर रहा हूँ। सेम दोस्तों आपको ऐसे ही टाइप करना है। अपडेट टाइप करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक सेटिंग दिखेगी सॉफ्टवेयर अपडेट, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट वाला ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आपके फोन में सॉफ्टवेयर अपडेट होगा तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का दिखेगा। अगर अपडेट नहीं होगा तो यहाँ से दोस्तों आप अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना। ठीक है, तो इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट सेटिंग की। ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करोगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक सेटिंग दिखाई देगी नेटवर्क प्रेफरेंस। ठीक है, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेटिंग दिखेगी ऑटो अपडेट एप्स, इस पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके फोन में यहाँ पे सेट होगी तो आपको डोंट ऑटो अपडेट एप्स वाली सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपके फोन का कोई भी सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों आपके एप्लीकेशन अपडेट होते रहते हैं, उससे दोस्तों आपकी डेटा खत्म हो जाती है और आपको पता नहीं चलता है। अब दोस्तों बात करते हैं हम अपनी नेक्स्ट सेटिंग की। ठीक है, तो आपके मोबाइल में फोटोज एप्लीकेशन होगा। ठीक है, तो इस पे आपको क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में जितने भी फोटोज या फिर वीडियोज है वो ऑटोमेटिक स्टोर करता रहता है। ठीक है, बैकअप करता रहता है, जिससे दोस्तों आपकी जो internet data है बहुत खत्म हो जाती है। तो इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप यहाँ प्रोफाइल पे क्लिक करोगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग का आइकन दिखाई दे रहा होगा, इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ से दोस्तों इस बैकअप वाली सेटिंग को आपको क्लोज कर देना है, जिस, जिससे दोस्तों आपके फोटोज या फिर वीडियोज ऑटोमेटिक अपलोड नहीं होंगे। इससे दोस्तों आपकी जो डेटा है काफी ज्यादा सेव हो जाएगी। तो अब बात करते हैं हम अपनी नेक्स्ट सेटिंग की। तो इसके लिए दोस्तों आप अपने मोबाइल में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करोगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ प्रोफाइल पे क्लिक करना है। ठीक है, प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग एंड प्राइवेसी वाली सेटिंग मिलेगी, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग आपको दिखाई देगी सेलुलर डाटा यूज, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक सेटिंग दिखाई देगी डाटा सेवर, इस पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे की साइड में एक और सेटिंग मिल जाएगी नेवर ऑटो प्ले वीडियो, ठीक है, इस पे क्लिक कर देना है। अब कितना भी दोस्तों आप फेसबुक यूज करो यहाँ पे आपकी बहुत ज्यादा डाटा खत्म नहीं होगी। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अपनी नेक्स्ट सेटिंग की, ठीक है। तो आप अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करोगे। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ प्रोफाइल पे क्लिक करोगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी वाली सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रॉल करोगे तो नीचे की साइड में आपको एक सेटिंग दिखाई दे जाएगी data usage and media quality, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे डाटा सेवर वाली सेटिंग मिल जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इसके बाद नीचे की साइड में देखोगे तो मीडिया अपलोड क्वालिटी, ठीक है, आपके फोन में ये सेटिंग ऑन होगी, इसको दोस्तों आपको ऑफ कर देना है। दोस्तों आप अपने मोबाइल में इन सारी सेटिंग को अप्लाई करो, उसके बाद दोस्तों आपकी मोबाइल की जो डाटा है हंड्रेड परसेंट जल्दी खत्म नहीं होगी। तो अगर दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें।